Radhe Radhe to all of you, welcome to Padh Le Beta Moka hai। मेरा नाम Akash bajpai है और आज आपके लिए किसान बिल और जैविक खेती के संबंध के बारे में चर्चा करेंगे। ये आर्टिकल जो है हाल ही में मेरा ही आर्टिकल है जो कि कृषक भारती नामक नामक पत्रिका में पब्लिश हुआ है, है ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं और एक हमारे मित्र हैं जिनके सहायता से ये आर्टिकल लिखा गया था और Akash bajpai और सुधांशु अमर दोनों के द्वारा आर्टिकल पब्लिश किया गया है कृषक भारती में। तो इस आर्टिकल के बारे में आज चर्चा करेंगे कि, कि इस जो किसान बिल आज चल रहा है इसका जैविक खेती से क्या संबंध है। ये आर्टिकल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, Padh le beta moka के नाम से सर्च कर लेना टेलीग्राम पे, वहाँ पर इंपॉर्टेंट नोट्स PDF सब मिलते जाएंगी। एक डिस्ट्रिक्ट हॉर्टिकल्चर ऑफिसर की हम पूरी एक Quiz चलाने वाले हैं सीरीज में और उसमें आपको daily topic by topic question मिलते जाएंगे। ये अभी हम विचार कर रहे हैं, अगर समय रहा तो इस पर अमल भी कर लिया जाएगा। अब देखो, जैसा आप जानते हो कि आप ये भी जानते हो कि उन्नीस सौ छियासठ और सड़सठ यानी 1966 और 1967 में भारत में हरित क्रांति आई थी। लेकिन इससे पहले क्या, इससे पहले ये आई क्रांति क्यों आई थी, अब थोड़ा सा इससे पहले आप जानो। भाई साहब हुआ ये था कि अपने भारत में हुआ ये कि भारत चीन का युद्ध हो गया, भारत पाकिस्तान का युद्ध हो गया, है ना। उस समय भारत में भले ही पाकिस्तान के साथ युद्ध जीत गया हो, लेकिन आप सब जब सब जानते हो कि जब भी युद्ध होता है तो दोनों पक्षों का काफ़ी ज़्यादा हानि होती है और भारत में भी अनाज की काफ़ी ज़्यादा किल्लत हो गई। अब भाई साहब जब अनाज की इतनी किल्लत हो गई तो भाई अब करते क्या, है ना। उस समय रसिया भी, रसिया के पास भी इतना अनाज नहीं था कि हमारा मित्र देश था रसिया, वहाँ से, वहाँ से मंगा लेते। तब भारत के जो तत्कालीन प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह, और सॉरी जवाहरलाल नेहरू उस समय, तो वो भाई साहब कहाँ गए, वो गए थे अमेरिका, ठीक। अब जब अमेरिका गए, ये काफ़ी पहले की बात बता रहे हैं, उन्नीस सौ साठ, इकसठ बासठ की, जब जब चीन के साथ हुआ था बासठ तिरसठ की, तो भाई साहब अमेरिका गए। अमेरिका जाने के बाद जब उन्होंने उनसे कहा कि हमें अनाज चाहिए, गेहूं चाहिए, मुख्यतः गेहूं के लिए मांग की थी, लेकिन गेहूं में भाई साहब अमेरिका आजकल बड़ा अच्छा दोस्त बन रहा है, लेकिन उस समय उन्होंने गेहूं देने से मना कर दिया। जब काफ़ी मिन्नतें, काफ़ी मतलब अच्छे से बात की गई, मिन्नत की गई, तो उन्होंने कहा ठीक है हम आपको गेहूं दे देंगे, लेकिन कुछ हमारी शर्तें होंगी, है ना। और उस शर्तों के तहत भारत को कुछ पी एल चार सौ दो ऐसे करके कुछ कोई गेहूं दिया गया, है ना। और जिसमें ये शर्तें थी कि भाई साहब वहाँ के लोग तो गेहूँ खाते नहीं थे, क्योंकि वो तो सब मांसाहारी, ज़्यादातर लोग विदेश में मांसाहारी ही हैं, तो उनके वो लोग खाते थे सुअर का मांस, है ना। और सुअर के मांस में जब सुअर जो है वो खाता था गेहूं, तो वो लोग सुअर को खिलाने के लिए गेहूं का पैदा, गेहूं की पैदावार करते थे। तो जो वो वाला गेहूं होता था सुअर के, सुअर के लिए जो बचता था वो वाला गेहूं उन्होंने इंडिया को देना स्टार्ट किया। भाई साहब जब कुछ नहीं होगा तो भाई साहब ठीक है, थोड़ा बहुत जो मिल रहा है वही सही है। वो गेहूं थोड़ा बहुत लेके भारत, अपने यहाँ भारत में आने लगा। लेकिन उसकी क्वालिटी इतनी ज़्यादा ख़राब थी कि भाई साहब यहाँ आप लोग खा तो रहे थे, यहाँ के लोग भाई जब खाने को कुछ था ही नहीं तो कुछ तो खाओगे ही, वो कुछ तो खाएंगे, लेकिन उसकी बहुत हालत ख़राब हो चुकी थी, ठीक। अब इतनी समस्या हो गई कि हमारे जो प्रधानमंत्री जी जवाहरलाल नेहरू जी थे, उनको बहुत समस्या थी, रात को नींद नहीं आई और बेचारे दिल का दौरा पड़ गया और वो स्वर्ग सिधार गए, मतलब कि उनकी मृत्यु हो गई दिल का दौरा पड़ने से। बाद में फिर, फिर नए प्रधानमंत्री बने, लेकिन समस्या ये हो रही थी कि अब इसका निपटारा कैसे किया जाए, भाई हम किसी के सामने कब तक हाथ फैलाते रहेंगे। और तुम्हें ये भी पता है कि उस समय जो बड़े-बड़े इतिहासकार थे, सॉरी जो बड़े-बड़े अर्थशास्त्री थे, ठीक, क्योंकि हम चलते चलते वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, है ना, तो अर्थशास्त्री थे, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने ये इसको मतलब एक तरीके से थ्योरी निकाल दी थी कि इंडिया जो है वो फेलियर कंट्री होने वाला है, मतलब इंडिया के पास उतना अनाज ही नहीं रह गया है कि वो अपने भारत के लोगों को आ, सही से एक समय का भोजन भी दे पाए। मालथा वोल्था जो बड़े-बड़े इतिहासकार अर्थशास्त्री थे, उन्होंने ये अपनी थ्योरी निकाल दी थी कि इंडिया 10 से 12 सालों में पूरा कंट्री जो है फेलियर हो जाएगी। आप क्या करते फिर भाई साहब हुआ ये कि उन्नीस सौ पैंसठ में एक कमेटी बनाई गई और कमेटी के तहत जो भारत के रिसर्च सेंटर थे, आईसीआर की स्थापना हो चुकी थी, आप जानते हो उन्नीस सौ उनतीस में, और ठीक, अब आईआरआई की उन्नीस सौ पाँच में हो चुकी थी, वहाँ पर संपर्क किया गया और पता किया गया कि कमी कहाँ पे आ रही है। फिर पता लगा कमी इसलिए आ रही है क्योंकि ना तो अभी किसानों को श्योरिटी नहीं है, श्योरिटी भी नहीं है कि उनका अनाज कितने में खरीदा जाएगा, है ना। और दूसरी चीज़ यह है कि किसी प्रकार के ना तो अच्छी प्रजातियां हैं और किसी प्रकार के इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड का प्रयोग नहीं हो पा रहा है। अब इसके लिए जो है उस समय जो काफ़ी अपनी मतलब बाहर से डिग्री करके आए थे, जिनका नाम था ई एम एस स्वामीनाथन, जिनका पूरा नाम है मॉनकेम्बो संबा समान स्वामीनाथन, उनसे मीटिंग की गई और वो जो थे वो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित थे किनसे, डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलाग से, जो विश्व में पहले ही 1945 के आसपास हरित क्रांति ला चुके थे। उन्होंने उनसे बात की, बात करने के बाद एक कमेटी गठित हुई। कमेटी गठित होने के बाद 1965 के अंत में, छियासठ के स्टार्टिंग में ये, ये, ये मतलब अपने भारत में ये कहा गया कि पूरे देश में ना लागू की जाए, एक एक राज्य में लागू करो और उसमें उस राज्य में लागू करो जो अच्छा खासा प्रोडक्शन दे सकता है, है ना। तो उसके तहत भारत में देखा गया कि सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्शन देता है वो है पंजाब का क्षेत्र, पंजाब और हरियाणा वाला, क्योंकि ये नदियों के किनारे है और नदियों के किनारे के जितने भी क्षेत्र होते हैं उनकी प्रोडक्शन या उनकी जो प्रोडक्टिविटी होती है काफ़ी ज़्यादा होती है। तो भाई साहब हुआ ये कि यहीं पर जो है अच्छे से प्रोडक्शन होना स्टार्ट हो गया और उसके तहत नए नए बीज मंगाए गए, है ना। भारत भाई दो तीन प्रजातियाँ भारत में इंट्रोड्यूस करवाई गई। इसके अलावा जो है नए नए इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, इन सब का प्रयोग किया गया। मतलब मुख्यतः मेन फोकस था कि भाई साहब कैसे भी करके प्रोडक्शन को बढ़ाना है। ठीक है भैया, प्रोडक्शन बढ़ाया गया, बढ़ाया गया और इतना अच्छा प्रोडक्शन हुआ कि भारत जो है अब लीडिंग कंट्री होने जा रहा है, ठीक। और उस समय वहाँ की तत्कालीन जो भुखमरी थी वो भी मिटा दी गई और उन्नीस सौ उनहत्तर तक आते आते भारत जो है गेहूं के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने लगा। लेकिन एक अब यहाँ पर सब अच्छा अच्छा हो रहा था, कोई समस्या नहीं हो रही थी। लेकिन आप जानते हो कि जब किसी चीज़ की अति होती है तो धीरे धीरे उन चीज़ों में भाई कुछ ना कुछ खामियां दिखने लगती हैं। अब उसके 20 साल बाद कुछ हरित क्रांति के कुछ हल्के से दुष्परिणाम देखने को मिले। वो कैसे? क्योंकि अब किसानों को फ़ायदा हो रहा था। हाँ, इसी समय जो एमएसपी आजकल बवाल मचा हुआ है एमएसपी पर, वो भी इस समय लाया गया था। वो सरकार के ऊपर है। आप लोग बार बार बोलते रहते हैं कि एमएसपी खत्म हो जाएगा। एक बात बताओ यार, सरकार जो चीज़ ला सकती है वो जो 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 सरकार जो है एमएसपी ला सकती है, वो सरकार एमएसपी हटा, अगर हट भी जाएगी तो एमएसपी फिर से आ जाएगी, नहीं सरकार आएगी वो वो अपनी मेजोरिटी में आ जाए, वो अपनी एमएसपी ले आएगी। इतनी बवाल करने वाली बात नहीं है। चलो ठीक है, आगे देखते हैं। फिलहाल एमएसपी खत्म नहीं हो रही है, सरकार ने साफ साफ बोल दिया। अच्छा, अब उसके बाद क्या हुआ, पंजाब के कुछ क्षेत्रों में और हरियाणा के कुछ क्षेत्रों में, ये जो पाकिस्तान के साइड में लगा हुआ है पंजाब वाला क्षेत्र, वहाँ की कुछ ज़मीन जो है वो बंजर होने लगी। क्यों होने लगी? क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड प्रयोग किया गया। अब जब इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड प्रयोग किए जाते हैं तो उनका जो जो केमिकल का, का प्रभाव है वो ज़मीन में रहता है, जिससे कि ज़मीन में जो है स्पोर कम होने लगते हैं। जब स्पोर कम रहेंगे ज़मीन में, माइक्रोस्पोर कम होंगे, तो उसमें क्या होगा, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी धीरे धीरे कम हो जाएगी और परकोलेशन जो मतलब वाट जो जो एरिएशन है वो काफ़ी कम हो जाएगा। और जिससे एरिएशन कम होगा उसकी फर्टिलिटी कम हो जाएगी। सीधी सी बात है भाई, तुमको हवा ना मिले तो क्या तुम्हारे अंदर क्षमता रहेगी? बिल्कुल नहीं रहेगी। जितनी क्षमता रहेगी उतना तो तुम बोल लोगे, उसके बाद तो भाई साहब आप नहीं बोल पाएंगे और ख़त्म हो जाएंगे, है ना। तो यही ज़मीन के साथ भी हुआ। अब क्या करें, अब भाई साहब कुछ तो करना पड़ेगा, है ना। अब तो घनी चिंता हो गई। अब इसके लिए क्या किया गया, फिर जो 1992 के आसपास कुछ organic farming के लिए भी प्रावधान किए गए कि भाई साहब जो पुरानी खेती हो रही थी थोड़ा थोड़ा हमें उसकी तरफ लौटना पड़ेगा और उसमें थोड़ा नई नई तरीके से हमें चीज़ें करनी होगी, जिससे कि क्या होगा कि organic farming भी धीरे धीरे होती रहे। अब इस पर बहुत तेज़ी से काम होने लगा। जब इस पर बड़ी तेज़ी से काम हुआ, ये सब लिखा हुआ है, सब मिल जाएगा आपको। जब इस पर बड़ी तेज़ी से काम हुआ तो उस समय भाई साहब दो तीन राज्य ऐसे थे जिनमें पूरी तरह से ये लागू हो पाई, क्योंकि छोटे राज्य से जैसे कि सिक्किम, आप सभी जानते हो सिक्किम एक ऐसा कंट्री, एक ऐसा एक ऐसा राज्य है जो भाई साहब पूरे विश्व में सबसे मतलब पहला स्टेट बना जिन्होंने organic farming पूरी अपनाई, और भारत का पहला स्टेट तो बना ही बना, है ना। अच्छा, हाँ, आपको थोड़ा तथ्य बता दें कि भारत में सबसे अधिक organic farming मध्य प्रदेश में होती है। मतलब एरिया के हिसाब से मध्य प्रदेश में है, लेकिन टोटल जो आ, जो क्षेत्रफल है, यानी पूरा का पूरा स्टेट वो आपका आ, ये है सिक्किम है, ठीक। और विश्व में सबसे हरी सबसे अधिक जो organic farming है वो ऑस्ट्रेलिया में होती है। ये तो तथ्य की बातें हो गई। अच्छा, अब इस चीज़ को कैसे बढ़ा दिया जाए? अब किसान भाई साहब क्यों प्रोडक्शन नहीं कर रहा है organic farming का, वो काहे करेगा जब उसको वहाँ का, जब मान लो कोई किसान organic farming से गेहूं उगाता है, धान उगाता है, वो भी बेचारा अपना अठारह सौ पैंसठ में या उन्नीस सौ पैंतीस में बेच रहा है, और जो किसान जो है वो इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड प्रयोग करके बेच रहा है, मतलब अपना अच्छे से प्रोडक्शन कर रहा है, वो भी उसने बेच रहा है, तो काहे को प्रोडक्शन करेगा, काहे को organic farming लगाएगा, और उसमें उसमें भाई साहब प्रोडक्शन भी कम होता है। तो जो तीन बिल आए हैं, इन बिल में एक एक आप अगर जानते हो तो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग वाला वाला भी है, सेकंड वाला, उसमें क्या होगा, पूरी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कराई जाएगी, ठीक। तो उस कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के तहत किसानों से पहले ही मिल लिया जाएगा और उनको ये बता दिया जाएगा कि भाई साहब अगर आप organic farming करेंगे तो ये ये प्रावधान है और इन प्रावधान के तहत आपकी अगर पूरा आपके जो अनाज है वो अगर हमारे मापदंडों पर खरा उतरता है, है ना, तो आपको कीमत इसकी अलग से ज़्यादा दी जाएगी, है ना, साधारण अनाज से। भाई आपका अगर उन्नीस सौ में बिकता है तो आपका जो organic farming वाला होगा वो हम तीन हज़ार में या पैंतीस सौ में, चार हज़ार में खरीदेंगे। अब सरकार का क्या फ़ायदा होगा? सरकार का भाई साहब ये फ़ायदा होगा, आप अगर नहीं जानते तो बता दें कि भारत का गेहूं अमेरिका जाने में बड़ी समस्या होती है, क्योंकि यहाँ का गेहूं अमेरिका के लायक ही नहीं वो लोग मानते, क्योंकि यहाँ की न्यूट्रिशनल वैल्यू जो है वो काफ़ी कम है और इसके अंदर पॉइजनस इफेक्ट पाए जाते हैं। अब भाई साहब ये इसके लिए क्या करना होगा? इसके लिए ये करना होगा कि हमें कुछ चीज़ें पर रोक, कुछ चीज़ों पर ध्यान देना होगा। ध्यान देने के लिए क्या, हमें organic farming अपनानी होगी। अब कैसे अपनाएं? अब कोई किसान ऐसा तो है नहीं कि भैया दो चार हेक्टेयर की बात तो है नहीं कि हमने किसान के सरकार के अंडर में और आराम से अपना ले। तब उन्होंने क्या किया, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग वाली जो बात चल रही है सेकंड बिल में, उसका क्या फ़ायदा होगा, उसमें पहले ही संपर्क हो जाएगा और संपर्क होने के बाद बता दिया जाएगा कि अगर आप organic farming करेंगे तो आपको इतना इतना इसका रेट मिलेगा। तो मान लो सरकार ने तीन हज़ार रुपये में खरीद लिया एक कुंटल गेहूँ, ठीक, किसान का भी फायदा हो गया क्योंकि अब उसका प्रोडक्शन कम हुआ तो उसका रेट अच्छा मिल गया, तो भाई साहब उसके तो बराबरी हो गई। अब सरकार क्या करेगी, वो तीन हज़ार वाले को, ठीक, जो अमीर लोग हैं, भाई साहब मान लो गरीब लोग नहीं भी अगर organic farming खा रहे हैं, लेकिन जो जिनके पास पैसा है, जिनके पास अच्छा खासा पैसा है, उन्हें तो क्वालिटी वाली चीज़ चाहिए, उनको जो है पाँच हज़ार छः हज़ार में अच्छे से बेचेगी, ठीक, अच्छी पैकेजिंग करा के उनको बेचेगी। भाई साहब उनके पास पैसा है, उनको न्यूट्रिशनल चीज़ चाहिए, ठीक, मॉल वगैरह में जाएगा, विदेश जाएगा तो पाँच छः हज़ार में बेचेगी। सरकार का भी दुगना फायदा होगा एक तरीके से, ठीक। जब सरकार का फायदा होगा तो भारत की जीडीपी बढ़ेगी, एक तरीके से ये भी प्रावधान हो सकता है organic farming के तहत। इसके बाद, इसके अलावा इस आर्टिकल में हमने किसान बिल के बारे में थोड़ी चीज़ बताई। किसान बिल है क्या, ठीक, ये कब आया था, तो चौदह सितंबर दो हज़ार बीस को लोकसभा में ये हमारे जो तत्कालीन जो कृषि मंत्री हैं, जिनका नाम है आपके नरेंद्र सिंह तोमर, उन्होंने इसको प्रस्तुत किया था, जो कि पाँच जून दो हज़ार बीस को अध्यादेश के रूप में विधेयक रखा गया और इसको पूर्णता जो है वो दो हज़ार पाँच जून दो हज़ार बीस को लागू करने की बात की गई, लेकिन उसके बाद फिर लागू नहीं हो पाया और पूरी समस्या ये होती जा रही है। अच्छा, लोकसभा में ये बिल जो पारित किया गया वो सत्रह सितंबर दो हज़ार बीस को पारित किया गया, ठीक है, और जबकि राज्यसभा में उसके बाद इसे विधेयक को पारित किया गया, सत्रह सितंबर के बाद राज्यसभा में पारित किया गया। ये बात हो गई। जो बातें हमने बताई वो यहाँ पे लिखी हुई हैं। तीन बिल क्या है, ठीक, वो आप इसको एक बार पढ़ लेना, हालांकि बिल के बारे में आप अच्छे से पढ़ चुके हैं, ठीक है। इसका जो संबंध हो सकता है वो बता दिया हमने पहले से ही, है ना। तो इन बिलों में जो जो भी आपके मत हो वो आप देना, ठीक, इन बिलों के बारे में कोई चर्चा नहीं है, पर इनका organic farming से बहुत अच्छा संबंध है और एक यही तरीका भी है जिससे कि organic farming को बढ़ावा मिलेगा भी, क्योंकि इस, इसके तहत अगर बिना कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के आपको रेट नहीं दिए जा सकते, क्योंकि इतनी जमालखोरी, इतनी भ्रष्टाचार बढ़ चुका है। क्योंकि क्या आपको लगता है एमएसपी पे किसानों को पूरा मिल जाता है? आप लोग तो गांव से जुड़े हैं, आपको पता है कि इस बार धान की क्या हालत रही है ना। जब भी बेचारे किसान जो है वो एमएसपी पे तो अपना धान बेच ही नहीं पाता, अपना गेहूं बेच ही नहीं पाता। अब जो बेच पाते हैं, ठीक, वो अमीर किसान है। गरीब किसान बेचारा अगर दस कुंटल, बीस कुंटल, पचास कुंटल पैदा कर रहा है और उसको अगर एक दिन भी रखना पड़ गया तो उसका तो किराया इतना हो जाएगा बेचारा, उसको तो रात को नींद नहीं आती, कहीं पानी बरस गया कि क्या हो गया, दिक्कत हो जाएगी, तो वो बेचारा किसी न किसी को बेच देता है। ठीक, और जो बिचौलिया होते हैं वो अपने आप खरीद के फिर वो आपके एपीएमसी वाले रेट पर या जो सेंटर वाले रेट होते हैं, जो सरकारी रेट है, उन पर बेचते हैं। तो सर किसान को एमएसपी का फ़ायदा कम मिल पा रहा है, लेकिन इसमें अपवाद है हरियाणा और पंजाब, क्योंकि वहाँ पर मुख्यतः होती है इसकी खेती धान और गेहूं की, और उनके वहाँ पर ज़्यादातर किसान अमीर भी हैं और उनके कॉन्टैक्ट भी ठीक ठाक है, तो उनको अच्छा खासा रेट मिल जाता है। एक और बात, छोटा सा मुद्दा हम बता दें, जैसे जो इस बिल में एक और बात और कही गई है एपीएमसी वाली, और ठीक, हालांकि उन्होंने ये नहीं कहा एपीएमसी खत्म हो जाएगी, लेकिन एपीएमसी तो खत्म ही हो जाएगा। हालांकि ये बात उन्होंने कही नहीं है, लेकिन कैसे खत्म हो जाएगा? भाई साहब एक बात बताओ, जब, जब पूरे भारत में ये हो जाएगा कि आप कहीं भी अपना अनाज बेच सकते हो और उस पर कोई टैक्स नहीं लिया जाएगा और एपीएमसी में टैक्स लिया जाता है, तब हर इंसान, हर जो है, हर इंसान किसान और जो खरीदने वाले हैं वो एपीएमसी से ना जरिए ना खरीद कर डायरेक्ट खरीदेंगे, क्योंकि वहाँ टैक्स नहीं लिया जाएगा। ठीक, तो सीधी सी बात है, जब टैक्स नहीं लिया जाएगा तो फ़ायदा किसान को भी होगा और कंपनी को भी होगा, तो ये एपीएमसी तो ख़त्म होना है ही तय है। जो एक <coughs> दूसरा एक कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग वाला है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग वाला हमने बता ही दिया है, पहले से कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा, आराम से तुम्हारा पूरा अनाज वहाँ से उठ जाएगा। ये दोनों एक्ट एक हिसाब से सही है। ठीक, हालांकि थोड़ा सा पंजाब और हरियाणा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनका तो मुख्यतः एपीएमसी में ही पूरा जाता है। लेकिन एक बात बताओ, क्या उनको इनके अलावा जितने लोग हैं, क्या महाराष्ट्र में हॉर्टिकल्चर, क्योंकि आप जानते हैं ट्वेंटी, ट्वेंटी टू या ट्वेंटी थ्री के आसपास ही ऐसी फसलें हैं जो कि आप एपीएमसी के थ्रू या मंडी के थ्रू या एमएसपी के थ्रू आती हैं, बाकी फसलें नहीं आती, हॉर्टिकल्चर वाली बेचारी नहीं आ पाती हैं। लेकिन जो महाराष्ट्र में, उड़ीसा में, है ना, कर्नाटका में, जहाँ पर ये गेहूँ धान थोड़ा सा कम होता है, ठीक, यहाँ पर ये इसेंशियल वाली जो चीज़ें हैं थोड़ी सी कम होती है, लेकिन हॉर्टिकल्चर वाली ज़्यादा होती है, उनको भी तो हक है, उनको तो बेचने के एक है। तो पूरे भारत को मद्देनजर रखते हुए ये प्रावधान लाया गया, इसमें किसी प्रकार का कोई भी नुकसान नहीं है। लेकिन वो तो राजनीति चमक रही, वो अलग बात है, उस पर हम चर्चा भी नहीं करेंगे। तीसरा जो एक्ट है वो आपका है इसेंशियल कमोडिटी एक्ट। ये एक्ट थोड़ा सा हमें कम अच्छा लगा, क्योंकि मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक्ट थोड़ा सा इसमें सुधार की ज़रूरत है और विरोध होना भी चाहिए, तो इस एक्ट का ज़्यादा अच्छे से होना चाहिए। क्यों होना चाहिए?
क्योंकि अब अब इन्होंने ये कह दिया है कि इसेंशियल कमोडिटी एक्ट में पहले ये था कि जो इसेंशियल चीज़ें हैं जिनके बिना हमारा जीवन चर्या नहीं चल सकती, है ना, जैसे कि तुम्हारा ये धान गेहूँ, है ना, आलू उलू, ये मान लो चीज़ें थोड़ी इसेंशियल हो जाती हैं, ठीक। तो इनके आप स्टोरेज नहीं कर सकते, भंडारण नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन अब प्रावधान ये कर दिया है कि सिर्फ युद्ध, मतलब भाई साहब जब युद्ध हो रहा हो या कोई आपातकाल लगा हो, उसको छोड़कर, ठीक, आप आराम से इसका भंडारण कर सकते हो। तो हो सकता है जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं वो पूरा इसका भंडारण कर लें। अब भंडारण करने के बाद जो है उसको अच्छे से स्टोर कर लें और जब फिर औने पौने दामों पर बेचें, और जब उसकी जब भाई जब अपने पास स्टोर करके रख लेंगे तो तब फिर मार्केट में बचेगा नहीं, मार्केट में बचेगा नहीं तो उसके रेट बढ़ जाएंगे। तो हो सकता है ऐसा हो, हालांकि इसमें सुधार करने की बात हो रही है, तो देखो क्या होता है। ये तीन एक्ट जो तुम्हारे थे उनको एक बार हम उनके एक्टों के नाम बता देते हैं आपको। पहला एक्ट जो है the farmers produce trade and commerce bill, है ना, the farmers produce trade and commerce bill. दूसरा जो है द फार्मर, उसमें आपका employment agreement of price assurance and farm service bill, ये आपका कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग वाला है, ठीक है। और तीसरा है इसेंशियल कमोडिटी एक्ट, ठीक, इसेंशियल कमोडिटी एक्ट वाला। ये तीनों चीज़ें हम बता दी हमने। organic farming से क्या संबंध हो सकता है इसका ये हमने बता दिया थोड़ा बहुत, बाकी आप आर्टिकल में इसको पढ़ लेना अच्छे से, ठीक है। और अगर आप चैनल पर नहीं जुड़े हो, ठीक, तो आप इसको सब्सक्राइब करके और हमारे telegram group पे जुड़ जाना। whatsApp group का भी लिंक है, ऑफलाइन क्लास पढ़ने के लिए भी हमने नंबर दिया हुआ है, आप मैसेज कर देना, ठीक। बाकी हम डीएचओ की सीरीज लाने वाले हैं, वो हम आपको समय समय पर telegram पे नोटिस देते रहेंगे, ठीक। Radhe Radhe, thanks to all.